देवास रोड पर एक जून की दोपहर बाइक सवार चार बदमाशों ने कार और साढ़े तीन लाख रुपए नगद लूटने की वारदात को अंजाम दिया था। पुलिस ने बदमाशों को गिरफ्तार कर दो दिन की पूछताछ के लिए रिमांड पर लिया है। बदमाशों से लूटी गई कार, नकदी और आभूषणों के साथ पूर्व में की गई चोरी की तीन बाइक और नौ मोबाइल जब्त किए हैं। नरवर थाना क्षेत्र के हंसखेड़ा में रहने वाले अजय जाट के साथ एमआईटी फंटा पर चार बाइक सवार बदमाशों ने चाकू की नोक पर नई कार और साढ़े तीन लाख रुपए नगद लूटने की वारदात की थी। पुलिस ने तीन दिनों की मशक्कत के बाद नागझिरी थाना क्षेत्र के हरसिद्धि बिहार में रहने वाले आयुष पिता शिव सिंह रघुवंशी, उसके रिश्तेदार अभिषेक पिता शंकर सिंह रघुवंशी, निवासी गोविंद कॉलोनी इंदौर के साथ शिवा पिता मुन्नालाल गोस्वामी, रुक्मणी नगर इंदौर और गोपाल पिता लालचंद शर्मा नगर कोर्ट मंदिर के समीप बुधवारिया मार्ग को गिरफ्तार किया है। चारों बदमाशों से लूटी गई कार और साढ़े तीन लाख रुपए में से एक लाख छह हजार रुपए नकद बरामद कर लिए गए हैं। एसपी सचिन शर्मा ने बताया कि बदमाशों ने लूट की वारदात को इंदौर और उज्जैन से चुराई गई बाइक पर सवार होकर अंजाम दिया था। चोरी की दोनों बाइकों के साथ एक अन्य बाइक भी बरामद की गई है। चारों बदमाश आपराधिक प्रवृत्ति के हैं, जिनके पास से नौ मोबाइल बरामद किए गए हैं। बदमाशों ने इंदौर और उज्जैन में मोबाइल लूटने की वारदात को अंजाम दिया था। बदमाशों के पास से एक लाख चौदह हजार के आभूषण भी बरामद कर लिए गए हैं। बताया जा रहा है कि गिरफ्त में आए बदमाश गोपाल शर्मा ने लूट की राशि अपने पास रख ली थी और उससे गिरवी रखे आभूषण छुड़ाने के साथ कुछ नए आभूषण भी खरीद लिए थे। बदमाशों की तलाश इंदौर पुलिस को भी है, जो चारों को प्रोटेक्शन वारंट पर अपने साथ ले जाएगी।